kajol को अपना हनीमून छोड़कर घर वापस क्यों आना पड़ा? bollywood की स्टार जोड़ी Ajay Devgan और kajol की लव स्टोरी बाकी जोड़ियों से काफी मुख्तलिफ है। अजय और kajol की शादी 24 फरवरी 1999 को हुई थी। इस वक्त kajol की उम्र 25 साल थी। इस स्टार जोड़ी के दो बच्चे निसा देवगन और युग देवगन हैं। kajol ने एक इंटरव्यू में अजय से पहली मुलाकात से शादी तक के सफर के बारे में कई दिलचस्प किस्से बताए। इन्होंने कहा कि हलचल फिल्म के सेट पर इन्होंने Ajay Devgan को पहली बार देखा तो वो बहुत खड़ूस लगे, क्योंकि वो एक कोने में बैठकर काफी पी रहे थे और सबको घूर रहे थे, किसी से भी बात नहीं कर रहे थे। मैंने इन्हें देखा तो बहुत अजीब शख्स मालूम हुए। इनसे पूछा गया कि ऐसे खड़ूस शख्स से दोस्ती और शादी कैसे हुई। kajol ने जवाब दिया कि बस दोस्ती हो गई, वो भी हाय हेलो से बातचीत शुरू हुई। फिर मुझे महसूस हुआ कि ये शख्स इंटेलिजेंस का बंदा है, इसलिए खामोश है। kajol ने यह भी इंकशाफ किया कि वो इस वक्त किसी से रिलेशन में थी और अजय भी रिलेशनशिप में थे। बातचीत के दौरान वो दोनों एक दूसरे से अपनी अपनी बातें शेयर कर रहे थे। फिर दोस्ती बढ़ती गई और वो दोनों आपस में रिलेशनशिप में आ गए, लेकिन दोनों में से किसी ने भी एक दूसरे को प्रपोज नहीं किया था। kajol ने बताया कि इन्होंने अपनी शादी में किसी को भी नहीं बुलाया था, बस दोनों के 20 के करीब रिश्तेदारों ने ही शिरकत की थी। इनके 2-3 दोस्त भी आए थे। अदाकारा ने बताया कि इन्होंने और अजय ने मीडिया की झंझट से बचने के लिए मीडिया को शादी का वेन्यू गलत बता दिया था। kajol ने यह भी बताया कि इन्होंने अजय से शादी के लिए शर्त रखी थी कि हनीमून पर 2 महीने पूरी दुनिया घूमने जाएंगे, मगर हनीमून बीच में ही छोड़कर वापस आना पड़ गया। 40 रोज तक घूमने के बाद अजय बहुत पक गए थे। एक दिन नींद से उठकर बोले, मुझे बुखार हो गया है। मैंने कहा दवाई वगैरह ले लो, मगर अजय ने कहा चलो वापस घर चलते हैं।